ये रहा चैप्टर नंबर 13 nuclei. चलिए बड़ी बेसिक जानकारी शुरुआत करते हैं। The discovery of neutrons by Chadwick. देखिए चैडविक साहब ने न्यूट्रॉन्स की खोज की करीबन 1932 में। डिफिकल्ट खोज थी क्योंकि 1897 में जब इलेक्ट्रॉन खोजा गया तो ये समझ में आ गया कि निगेटिविटी, निगेटिव पार्टिकल एटम्स के अंदर होता है और एटम है इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल, तो पॉजिटिव भी प्रोटॉन भी होगा, तो प्रोटॉन पे खोज शुरू हुई। लेकिन क्योंकि न्यूट्रॉन में कोई चार्ज ही नहीं होता था इसलिए डिफिकल्ट था। एनीवे 1932 में उन्होंने खोजा। अब इस बात ने हेजनबर्ग को प्रपोज करने के लिए प्रेरित कर दिया प्रोटॉन न्यूट्रॉन हाइपोथेसिस इन 1932 कि nuclei की बात में, मतलब क्योंकि रदरफोर्ड ने बता चुके थे कि न्यूक्लियस में ही सब पॉजिटिविटी भरी हुई है, न्यूट्रॉन भी है इसमें, ये हेजनबर्ग ने प्रपोज कर दिया थ्योरी जब न्यूट्रॉन खोज लिए गए। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स, ध्यान रखिए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मेन बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं nuclei के, यानी कि जो एटम में आपका न्यूक्लियस होगा, ये न्यूक्लियस, इसमें आपको प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिलेंगे, ये बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं। प्रोटॉन पे पॉजिटिव चार्ज होता है, आपको मालूम ही है, बताने की आवश्यकता नहीं, और न्यूट्रॉन इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल रहता है और न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं होता। तो protons and neutrons together give it mass, और दोनों मिलकर इसको मास देते हैं, यानी मास में कंट्रीब्यूशन आपके न्यूट्रॉन का भी रहता है। इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है लेकिन मास में तो कंट्रीब्यूट कर ही रहा है। तो न्यूक्लियस के मास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मिला के बनता है। ठीक है साहब, प्रोटॉन का कुछ जानकारी, फंडामेंटल पार्टिकल है, पॉजिटिव चार्ज होता है 1.6 point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलम, मास लिखा हुआ है कितना होता है, जो कि 1836 टाइम्स ज्यादा भारी होता है इलेक्ट्रॉन के मास से। सोचिए बहुत बड़ी फिगर है, 1836 गुना मास ज्यादा होता है इलेक्ट्रॉन से। तो जब हिलने की बारी आएगी तो प्रोटॉन जल्दी नहीं हिलेगा, इलेक्ट्रॉन हल्का हिल जाएगा फोर्स लगाने पर। न्यूट्रॉन की बात करते हैं तो न्यूट्रॉन होता है न्यूट्रल इलेक्ट्रिकली और इसका मास मोर और लेस प्रोटॉन के बराबर होता है, स्लाइटली ग्रेटर देन प्रोटॉन होता है। देखिए अंत की कुछ फिगर्स चेंज हैं, 726, 749, तो स्लाइटली थोड़ा ज्यादा है, लेकिन बाकी नॉर्मल प्रैक्टिस में हम ये मान सकते हैं कि दोनों का मास लगभग बराबर है। तो ये बेसिक जानकारी थी, आगे बात को लेके चलते हैं हम लोग। कंपोजिशन ऑफ ए न्यूक्लियस, यानी न्यूक्लियस कैसे बना होता है उसके लिए इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी जो यूज की जाती है। तो द फॉलोइंग टर्म्स, हमारे जो टर्म्स यूज किए जाते हैं न्यूक्लियस के लिए क्या क्या हैं। न्यूक्लियॉन्स, तो न्यूक्लियॉन्स किसे बोलते हैं? Proton and neutrons which are present in the nuclei of atoms are collectively known as nucleons. तो न्यूक्लियॉन्स जब हम बोलेंगे तो हम प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों की बात कर रहे होंगे, चाहे वो प्रोटॉन हो चाहे वो न्यूट्रॉन हो, उसको न्यूक्लियॉन्स ही बोलेंगे। बड़ी अच्छी बात। Atomic number Z, atomic number को हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं। What is the meaning of atomic number? The number of protons in the nucleus is called the atomic number of the element. Nucleus के अंदर जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन होते हैं उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं Z से। It is denoted by Z, clear cut तरीके से लिखा हुआ है। मास नंबर A से रिप्रेजेंट करते हैं, मैंने देखिए बड़े अच्छे से लिख दिया है कि आपको कंफ्यूजन ना बने। The total number of protons and neutrons present in a nucleus is called the mass number of the elements and it is denoted by A. मतलब इस न्यूक्लियस के अंदर जितने नंबर प्रोटॉन के हैं और जितने नंबर आपके, अ, न्यूट्रॉन के हैं, इन दोनों को जोड़ दीजिए तो उसको आप बोलेंगे ए। तो ए क्या हो गया? मास नंबर, और पहले वाला atomic number, number of proton और प्रोटॉन न्यूट्रॉन जोड़ के जो आएगा उसे बोलेंगे मास नंबर, ए से रिप्रेजेंट करेंगे। और कुछ बातें, न्यूक्लियर मास। अब न्यूक्लियर मास क्या होता है साहब? The total mass of the protons and neutrons present in a nucleus is called the nuclear mass. तो न्यूक्लियस के अंदर जितने भी प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं उनके मासेस को जोड़ देंगे तो आ जाएगा न्यूक्लियर मास। यही लिखा हुआ है, देखिए, the total mass of the proton and neutrons present in a nucleus. ठीक है, न्यूक्लाइड, न्यूक्लाइड का मतलब क्या है? It is a specific nucleus of an atom. एक खास तरह का न्यूक्लियस है जिसकी आप चर्चा कर रहे होंगे एटम की, उस एटम के न्यूक्लियस की, characterized by its atomic number Z and mass number A, और उसको रिप्रेजेंट करते हैं। देखिए बड़ा लिखा है, दोबारा लिखने की आवश्यकता नहीं। X लिखते हैं, X क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? उस एलिमेंट को। A क्या है? मास नंबर। Z क्या है? एटॉमिक नंबर। ठीक, तो ये देखिए आप जो बातें लिखी थी, एटॉमिक नंबर Z और मास नंबर A, तो एटॉमिक नंबर, अ, Z और मास नंबर A और टोटल हो गया एलिमेंट जिसकी चर्चा कर रहे हैं वो X, तो इसे बोलेंगे न्यूक्लाइड। पकड़ के रखिए, ये यूज होते हैं न्यूमेरिकल्स वगैरह में, इसलिए जानना जरूरी था। ठीक है, आगे चर्चा ले सकते हैं, चर्चा लेके चलते हैं। आइसोटोप्स, आइसोबार्स, आइसोटोन्स और आइसोमर्स, ये चारों चीजें क्या कहलाती हैं, क्या होती हैं, कभी-कभी इन पे सवाल आ जाते हैं एग्जामिनेशन में। चलिए देख लेते हैं हम लोग। तो आइसोटोप्स, आइसोटोप्स क्या होते हैं? The atoms of an element which have same atomic number. Jin atoms का एटॉमिक नंबर सेम होता है लेकिन उनका मास नंबर डिफरेंट होता है, यानी कि Z same है atomic number, mass number different है, जैसे याद रह सके आपको, तो उसको हम बोलते हैं आइसोटोप्स। जैसे कि प्रोटियम वन एच वन हाइड्रोजन का ही देखिए, ड्यूट्रियम वन एच टू या थ्री एच वन जो भी बोल दें, ट्राइट्रियम थ्री एच वन। और ये देखिए यहां पर इसका फोटो आइसोटोप्स का बना हुआ है, जिसका आप देख रहे हैं Z same है और प्रोटॉन सेम है, एक एक देखिए, एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन, लेकिन न्यूट्रॉन्स अलग होने की वजह से इसमें कोई न्यूट्रॉन नहीं, इसमें ये न्यूट्रॉन एक और इसमें ये दो न्यूट्रॉन, जिसकी वजह से इसका ए डिफरेंट हो गया है। तो ये आइसोटोप्स हैं। आइसोबार किसे कहेंगे? The atoms of an element which have the different atomic number, Z जिसका डिफरेंट होगा but same mass number. Example के तौर पे थ्री एच वन या वन एच थ्री और थ्री एच ई टू, जिसमें देखिए आपका ये जो ऊपर वाला पार्ट है मास नंबर वो सेम है, लेकिन एटॉमिक नंबर से आप डिफरेंट है। तो एग्जांपल भी याद रखिए, सवाल भी आए या आपको बताना हो तो आप आसानी से इसको बता सकते हैं। आइए आगे की बात करते हैं, आइसोटोन्स। तो आइसोटोन्स क्या होता है? जिसके अंदर न्यूट्रॉन की संख्या सेम होती है। न्यूट्रॉनों की संख्या कैसे निकालेंगे? आप जानते ही हैं कि ए, ए और जेड की चर्चा कर रहे थे। ए था नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन, और जेड था नंबर ऑफ प्रोटॉन। तो क्लियर कट बात है कि ए में से जेड आप जब घटा दोगे तो आपको number of proton, number of neutron मिल ही जाएंगे, दिखाई पड़ रहा होगा आपको। तो कहीं भी नंबर ऑफ प्रोटॉन निकालना हो, ए में से जेड घटा दीजिए, बात खत्म। तो प्रोटॉनों की, न्यूट्रॉनों की संख्या सेम जिसमें होती है उसको हम बोल देते हैं आइसोटोन्स। एग्जाम्पल के लिए देखिए क्लोरीन लिखा है seventeen thirty seven C L seventeen thirty nine K nineteen, इसमें से सब्सट्रैक्ट कर दिए, बीस आ रहे हैं न्यूट्रॉन, थर्टी नाइन में नाइनटीन चला गया, फिर से बीस आ रहे हैं। तो देखिए न्यूट्रॉनों की संख्या दोनों में बराबर है, इस वजह से इनको बोल रहे हैं आइसोटोन्स। आगे की बात करते हैं आइसोमर्स। आइसोमर्स क्या होता है? जिनका दोनों सेम होता है, मतलब ए और Z both are same. These are the nuclei with same atomic number and same mass number but existing in different energy states, लेकिन अलग-अलग एनर्जी स्टेट्स में रहते हैं, इनको आप बोल सकते हैं आइसोमर्स। तो ये हो गया बड़ी ही तेजी से आइसोटोप्स, आइसोमर्स, आइसोबार्स क्या होते हैं, इसको ध्यान रखिएगा, आना चाहिए आपको। चलिए आगे बात करते हैं एटॉमिक मासेस। अब देखिए आपने देखा होगा कि हम लोग न्यूक्लियर साइंस में यानी न्यूक्लियस को रिप्रेजेंट करने में, एटम को रिप्रेजेंट करने में उसके मास को ए एम यू में रिप्रेजेंट करते हैं, एटॉमिक मास यूनिट में ए एम यू, या शॉर्ट में हम लोग यू ही लिख देते हैं, किलोग्राम में रिप्रेजेंट नहीं करते। तो ऐसा क्यों नहीं करते मास न्यूक्लियस वगैरह का रिप्रेजेंट करना हो तो? क्योंकि देखिए the mass of carbon twelve atom is this one, ये मास है हमारे कार्बन एटम का, इसको जो कि बहुत ज्यादा छोटा है, टेन की पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स वगैरह वगैरह, तो ये कन्वीनियंट नहीं होता बार बार लिखने में। अगर ये कन्वीनियंट नहीं है तो हमको एक ऐसी क्वांटिटी डिफाइन कर लेनी चाहिए मास के लिए यूनिट जो कन्वीनियंट हो। इसी वजह से not convenient unit for expressing the mass of atoms, इसलिए हम लोग ए एम यू को डिफाइन कर देते हैं। अब A M U atomic mass unit क्या है? तो मास ऑफ कार्बन 12 एटम, यानी एक कार्बन 12 एटम का जो मास होता है वो 12 एटॉमिक यूनिट के बराबर, एटॉमिक मास यूनिट के बराबर होता है।
ठीक है, एक एटम जो है कार्बन 12 का, उसका mass is equal to 12 AMU, ये ए है। अब एक AMU निकालने जाएंगे जब, तो one atomic mass is defined as, एक निकालोगे तो वन अपॉइंट ट्वेल्व लिख दोगे इस मास के, तो as one by twelfth of the actual mass of carbon 12 atom. तो एक AMU का कितने के बराबर आ जाता है, इसको याद रखिए, जगह जगह इस्तेमाल हो सकता है। तो one AMU is equal to one point six six zero five six five into ten की पावर माइनस ट्वेंटी सेवन किलोग्राम। तो एटॉमिक मास यूनिट में लिखेंगे, जहां भी हमको एसआई सिस्टम में कन्वर्जन करने की आवश्यकता पड़ जाएगी, इस यूनिट का इस्तेमाल कर लिया करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। एटॉमिक मासेस, कुछ जानकारी है, जैसे बात की थी AMU की जानकारी पिछली वाली स्लाइड में मिल गई। अब इलेक्ट्रॉन वोल्ट, हम लोग न्यूक्लियर एनर्जी में, न्यूक्लियर साइंस में, न्यूक्लियर फिजिक्स में हम लोग एनर्जी को इलेक्ट्रॉन वोल्ट से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहां पर वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है one point six zero two into ten के पावर माइनस नाइनटीन जूल, और क्योंकि ये क्वांटिटी बड़ी छोटी होती है तो वन एम ई वी लिखते हैं, मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो टेन की पावर सिक्स ईवी, एक मिलियन में दस लाख होते हैं तो टेन की पावर सिक्स हो गया। तो वन मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मतलब टेन की पावर सिक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट, मल्टीप्लाई कर दीजिए one point six zero two into ten की पावर माइनस थर्टीन जूल। इस तरह पकड़ लीजिए इसको, याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट की कहानी। Relation between A M U and M E V, देखिए AMU होती है मास की यूनिट, इलेक्ट्रॉन वोल्ट है एनर्जी की यूनिट। लेकिन हमारे बहुत ही शानदार साइंटिस्ट आइंस्टाइन साहब बता गए थे कि ये दोनों क्वांटिटीज अलग-अलग नहीं है, इनका कोरिलेशन है आपस में, यानी मास एनर्जी और एनर्जी मास से जुड़ा हुआ है, ठीक है। इस वजह से इन दोनों में रिलेशन स्टैब्लिश किया जा सकता है। उसी का इस्तेमाल हम लोग करके, एनर्जी एमसी स्क्वायर का इस्तेमाल करके हम ये बता देते हैं कि एक एटॉमिक मास यूनिट से कितनी एनर्जी हम प्रोड्यूस करेंगे। तो A one A M U is equal to nine thirty one million electron volt की एनर्जी एक एटॉमिक मास यूनिट से आप प्रोड्यूस कर सकते हैं। तो ये देखिए मास है और ये एनर्जी है, दोनों का रिश्ता रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो जाती है। तो इस रिलेशनशिप को इस्तेमाल कीजिएगा। एक न्यूमेरिकल आगे लिया, उसमें इसका इस्तेमाल भी किया है और आपको आना भी चाहिए। <laughs> आओ आगे चलें। न्यूक्लियर साइज, अब न्यूक्लियर साइज अप्रोक्सीमेटली कैसे होता है, तो एक्सपेरिमेंटली क्या हुआ, एक्सपेरिमेंटली, एक्सपेरिमेंटल जो ऑब्जर्वेशंस थे उन्होंने बताया कि वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस, जो वॉल्यूम है न्यूक्लियस का, ये न्यूक्लियस कितना है, इसका वॉल्यूम कितना है, बाकी ये एटम और बड़ा है, तो is directly proportional to its mass number. ये जो वी प्रोपोर्शनल है ये साहब है इसके मास नंबर के। अब वॉल्यूम को क्योंकि ये हम लोगों ने स्फेरिकल इन शेप माना है तो v की जगह लिख सकते हो four by three pi r cube जैसा लिखा गया है, और ये प्रोपोर्शनल हो जाएगा मास नंबर के। ए एरिया मत समझ लेना, मास नंबर ये क्या है, मास नंबर। क्यों समझोगे, बस मैं जबरदस्ती की बात कर रहा हूं, बस स्लिप नहीं होना चाहिए आपके दिमाग से। अब ये रिलेशनशिप हमारे हाथ में है। The radius r of a nucleus, अब ये जो न्यूक्लियस हमारा है इसका जो रेडियस है is proportional to a cube root of its mass number, और इसका जो रेडियस होता है वो जो मास नंबर है उसके क्यूब रूट के प्रोपोर्शनल होता है साहब। तो r is equal to R naught A की पावर वन बाई थ्री, और are not एक नंबर है, कांस्टेंट है, जिसकी वैल्यू नीचे लिखी गई है। तो इन दो रिलेशनशिप्स को भी याद रखिए, कभी-कभी इस पे सवाल आ जाते हैं। ठीक है साहब, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखिए nuclear density, the density of nuclear matter. अब डेंसिटी क्या हो जाएगी, तो डेंसिटी का हम लोगों ने जो बचपन से फॉर्मूला सीखा है, D is equal to mass upon volume. D लिख दो, रो लिख दो, जो भी लिखते हो। अब वही काम यहां हो रहा है। The density of nuclear, nuclear matter, यानी न्यूक्लियस के अंदर की डेंसिटी पता करना चाहते हैं हम लोग, is the ratio of the mass of the nucleus. ये देखिए mass of the nucleus, mass of the nucleus divided by its volume, divided by its volume. ठीक है, बेसिक डेफिनेशन वही थी। तो मास ऑफ द न्यूक्लियस हो गया m into ए, भाई m मान लेते हैं एक न्यूक्लियॉन का मास मोर और लेस सेम होता है, ए है एटॉमिक नंबर, ए है एटॉमिक मास, मास नंबर मतलब, तो मास नंबर को m से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बन जाएगा मास ऑफ द न्यूक्लियस। कि जितने मास नंबर हैं और एक का m है, तो मास नंबर से मल्टीप्लाई किया तो न्यूक्लियस में जितने भी आइटम हैं उनका बन गया मास। तो एम ए और वॉल्यूम ऑफ न्यूक्लियस होता है four by three pi R naught cube into A करके। ठीक है, ये साहब इसका वॉल्यूम आ गया और इसको आप कैलकुलेट कर लीजिए तो ये वैल्यू हो जाती है three M upon four pi R naught का क्यूब। तो ध्यान रखिएगा, जहां इस्तेमाल होगा कर लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं उसमें। चलिए एक न्यूमेरिकल आ जाता है, क्योंकि मैंने इसमें न्यूमेरिकल भी इंक्लूड किए हैं जिससे आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग बन जावे। 2019 का है। तो classify the following six nuclides into isotones, isotopes and isobar. तो आपको आइसोबार्स आपको ये मालूम होना चाहिए किसमें क्या कहानी होती है, अभी आपको बताया था। दूसरी बात क्या है, how does the size of a nucleus depend on its mass number, hence explain why the density of nuclear matter should be independent of the size of the nucleus. चलिए वो तो एक आगे की बात है, वो भी हम लोग देखेंगे। तो यहां बात समझते हैं, देखिए आइसोटोन की बारी आ गई। तो आइसोटोन में क्या चीजें बराबर होती हैं, तो आइसोटोन में आप जानते हैं न्यूट्रॉन्स बराबर होने चाहिए, यानी न्यूट्रॉन्स बराबर होने का मतलब इन दोनों के बीच का डिफरेंस, मतलब ए में से Z घटाओगे तब नंबर ऑफ प्रोटॉन निकलेंगे, और नंबर ऑफ प्रोटॉन जिसमें सेम है वो आइसोटोन्स है। तो 198 में 80 घटा दो और 197 में 79 घटा दो, तो दोनों की वैल्यू बराबर आ गई। कितना आ गया, 198 में 80 घटाओगे तो 118 आएगा।
ठीक, और 197 में 79 घटाओगे तो भी 118 आएगा। तो इसमें 118 न्यूट्रॉन, 118 न्यूट्रॉन, इसलिए Hg and Au, यानी Hg and Au हमारे क्या हो गए, आइसोटोन्स। इस तरह देखना रहेगा आपको। फिर हम आइसोटोप्स की बात करते हैं, तो आइसोटोप्स में आपने पढ़ा था, जानकारी अभी ली थी, जिनके Z सेम होते हैं उनको आइसोटोप्स बोलते हैं। तो पहचानो Z किसका सेम है, ये देखिए कार्बन और ये कार्बन, तो ये दोनों का सेम है, इसलिए दोनों आइसोटोप हो गए। आइसोबार्स की बात कर रहे हैं जिनके लिए ए सेम होता है, ठीक, उसे आप बोल देते हैं आइसोबार्स। तो ये देखिए हीलियम बना हुआ है और साथ में ये बना हुआ है हाइड्रोजन, तो ये आइसोबार्स की कहानी हो गई। इस तरह से पहचानने को एग्जामिनेशन में आएगा, उम्मीद है आप जरूर पहचान लेंगे। थोड़ा डिस्कशन हम लोगों ने कर ही लिया है। अब यहां पर द रेडियस देखिए क्या है, लिखा है the radius of a nucleus having mass number is a. तो रेडियस के लिए फॉर्मूला हमने भी देखा था, आर जीरो होता है कांस्टेंट। अब देखिए वॉल्यूम ऑफ द न्यूक्लियस क्या होता है, four by three pi r cube. इस आर की वैल्यू इसमें कर दो सब्स्टिट्यूट, ठीक है, बन गया four by three pi r naught a की पावर वन बाई थ्री और क्यूब लगा दिया तो four by three pi r naught cube into a, formula आपके सामने है। अब देखिए if M be the average mass of a nucleon, M क्या है, एक न्यूक्लियॉन का मास है, तो मास ऑफ द न्यूक्लियस कितना हो जाएगा, एम इंटू ए, क्योंकि ए है अपना क्या, मास नंबर, कितने न्यूक्लियॉन्स टोटल हैं न्यूक्लियस के अंदर। तो न्यूक्लियर डेंसिटी क्या हो गई, mass upon volume, M A upon four by three pi r naught cube upon into a. तो ये आ गया three M upon four pi r naught का क्यूब। तो देखिए क्या बता रहे थे, hence explain why the density of the nuclear matter should be independent of the size of the nucleus. तो साइज ऑफ द न्यूक्लियस से खत्म हो गया मामला, क्योंकि इसमें आर नहीं है, are not तो फिक्स है भाई, आर बढ़ता तो साइज बढ़ता, are not तो फिक्स नंबर है, फोर पाई फिक्स नंबर है, और एम है एवरेज मास ऑफ किसका, न्यूक्लियॉन का। तो साइज से डेंसिटी का फर्क खत्म हो गया, तो nuclear density size of the nucleus पे डिपेंड नहीं करती। ये बात प्रूफ करने को बोला था और ये बात हम लोगों ने यहां पर प्रूफ कर दी है। तो ये 2019 का सवाल था, आप समझे होंगे, ऐसे सवाल भी आप करेंगे तो आपको क्लैरिटी मिलेगी। चलिए आगे की बातचीत करते हैं हम लोग। अच्छा, अब डिस्कवरी ऑफ न्यूट्रॉन की चर्चा करते हैं। आपको मालूम है कि चैडविक साहब ने 1932 में न्यूट्रॉन्स की खोज की थी। इसके लिए ये क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो जरूर लिख दीजिएगा, याद रखिएगा। और इसके लिए 1935 में नोबेल प्राइज भी उनको मिला था। उन्होंने क्या किया है, देखिए सेटअप है, यहां पर एक पोलोनियम रेडियो एक्टिव मटेरियल रखा है। ये एक्सपेरिमेंट कोर्स में इतना नहीं है कि डिटेल में बताएं, समझाने के लिए आपको थोड़ा सा बता रहा हूं। और ये लेड ब्लॉक है, ये जो ब्लॉक है लेड ब्लॉक, जिसे कि रेडियो एक्टिविटी हार, हार्म करती है, सेफ्टी इश्यूज हैं, डेंजरस है, तो लेड क्या करता है, उनको एब्जॉर्ब कर लेता है रेडियो एक्टिविटी वाले रेडिएशंस को। इसलिए लेड के अंदर हम पोलोनियम रखते हैं। पोलोनियम से alpha particles, alpha rays, alpha particles निकलते हैं। अब निकले, उनको वैक्यूम में बम्बार्डमेंट कराइए बेरिलियम के ऊपर। बेरिलियम पर जब ये अटैक करते हैं तो बहुत तेजी से रेज निकलती हैं, जो कि चार्ज वाली नहीं है। देखा उन्होंने चार्ज टेस्ट किया इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक बिहेवियर में, तो चार्ज नहीं मिले। अब इन यहां से जो रेज निकली, जब उसको पैराफिन स्लैब के ऊपर अटैक कराया जाता है, छोड़ा जाता है, तो पैराफिन स्लैब से प्रोटॉन एग्जिट कर देती हैं। यहां पर डिटेक्ट, डिटेक्टर लगाया है, प्रोटॉन डिटेक्टर, तो पता चलता है साहब ये प्रोटॉन निकलने लगे यहां से। तो एनर्जी कंजर्वेशन और मोमेंटम कंजर्वेशन की मदद से ये पाया जाता है कि यहां से जो आइटम निकल रहे थे, पार्टिकल निकल रहे थे, वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल थे और उन पार्टिकल्स का ही नाम दिया गया न्यूट्रॉन। तो इस न्यूट्रॉन की कहानी ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन से बना दी जाती है। इसको पकड़ के रखिएगा, कहीं आए तो लिख दीजिएगा। इस तरह से एक बेसिक छोटी सी बात, छोटा सा जल्दी से समझने के लिए ये बात बिल्कुल समझ में आती है। और चैडविक को 1932 में इस शानदार काम के लिए 1935 में नोबेल प्राइज को अवार्ड भी किया गया। चलिए आगे चलते हैं। तो बच्चों बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ न्यूट्रॉन्स की। जो न्यूट्रॉन्स आविष्कार किया, आविष्कार जिनका हुआ, जो खोजे गए, उनकी प्रॉपर्टीज क्या है। तो neutron is an elementary particle present in the nuclei of all elements except hydrogen. Hydrogen के अलावा न्यूक्लियस में पाया जाने वाला फंडामेंटल पार्टिकल है, ठीक है। न्यूट्रॉन्स हैज नो चार्ज, इनके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता। इसका mass slightly more than proton होता है, ये हम लोग देख चुके हैं प्रेजेंटेशन में ही। Being neutral they do not interact with electron, क्योंकि इस पे चार्ज नहीं है, इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है तो इलेक्ट्रिकली इंटरेक्शन कुछ नहीं होता। So neutrons have low ionization power, तो इनका आयनाइजेशन पावर बहुत ज्यादा कम होता है क्योंकि इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है। Being neutral, neutrons are not repelled और attracted by the nucleus and the electrons of an atom. तो जब चार्ज ही नहीं है, कोई अट्रैक्शन वगैरह इसमें लगता नहीं। They induce radioactivity in many electrons, many elements. बहुत सारे एलिमेंट्स में रेडियो एक्टिविटी को इंड्यूस करता है। चैप्टर में रेडियो एक्टिविटी नहीं है, लेकिन जानते ही हैं आप कि कुछ अनस्टेबल न्यूक्लियस होते हैं जिनसे अल्फा बीटा गामा रेज निकला करती हैं, वही रेडियो एक्टिविटी की कहानी रहती है, जो कि अभी कोर्स में नहीं है। न्यूक्लियर फोर्स कोर्स में है, तो न्यूक्लियर फोर्स में क्या, न्यूक्लियर फोर्स का मतलब है भाई, अगर आप सोचें एक न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन है, मान लीजिए दो प्रोटॉन है, एक न्यूट्रॉन है, तो ये जो प्रोटॉन है ये आपस में क्यों है? क्योंकि ये तो प्लस प्लस है तो रिपल करके इनको भाग जाना चाहिए।
प्लस और प्लस में रिपल्शन होता है सेम चार्जेस में, तो इनको रिपल करके भाग जाना चाहिए, जबकि ये बहुत छोटे से ही जगह में, न्यूक्लियस is very very small, उसमें भी साथ टिके रहते हैं। इसका मतलब है कि कोई ऐसा फोर्स है जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स से भी भारी है बहुत ज्यादा, उसे बोलते हैं न्यूक्लियर स्ट्रॉन्ग फोर्स। वो फोर्स इनको बांध के रखता है, उसी फोर्स की चर्चा चल रही है। The average separation between two nucleons is about 10 की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर। बहुत ही छोटा है, दो न्यूक्लियॉन्स के बीच की जगह, न्यूक्लियस से भी छोटा। The strong attractive interaction acting between the nucleons is called nuclear force और स्ट्रॉन्ग इंटरैक्शन। अब ये जो न्यूक्लियर फोर्स होता है ना, उसके लिए जो न्यूक्लियर फोर्स है वो चार्ज से मतलब नहीं रखता। ये फोर्स प्लस प्लस के बीच में भी है अट्रैक्टिव फोर्स, और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में भी है। तो ऐसा नहीं समझना है कि चार्ज, चार्ज से मतलब ही नहीं है इसको। प्लस प्लस के बीच में भी लगेगा और न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में भी लगेगा, जिसमें प्रोटॉन पॉजिटिवली चार्ज है, न्यूट्रॉन पे कोई चार्ज नहीं है, तो न्यूक्लियर स्ट्रॉन्ग फोर्स उस पे भी लगेगा, सभी न्यूक्लियॉन्स पे लगेगा। ठीक है। It is a strong attractive force, ये रिपल्सिव नहीं है, अट्रैक्टिव इन नेचर है। That inside the protons and neutrons together inside a tiny nucleus, बहुत छोटे से न्यूक्लियस में ये काफी तगड़ा इंटरेक्शन रखता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक से भी बहुत पावरफुल फोर्स होता है। ठीक है साहब, कुछ प्रॉपर्टीज जो अंदाजे के तौर पे आपको रहना चाहिए। स्ट्रॉन्गेस्ट इंटरेक्शन, ये साहब अभी तक जो इंटरेक्शंस या फोर्सेस हमने पकड़े हैं, जाने हैं, पहचाने हैं, सबसे तगड़ा इंटरैक्टिव फोर्स यही होता है, न्यूक्लियर फोर्स। ठीक है, शॉर्ट रेंज फोर्सेस हैं, मतलब जब दोनों के बीच में बहुत छोटी डिस्टेंस होती है, यानी करीबन 10 की पावर माइनस फिफ्टीन मीटर की, तो ये फोर्सेस पिक्चर में रहते हैं। जैसे ही इनकी डिस्टेंस आप बढ़ा देते हैं ये फोर्सेस लुप्त हो जाते हैं, फिर ये फोर्सेस नहीं लगते, कम ज्यादा की बात नहीं, लगते ही नहीं है। तो शॉर्ट रेंज फोर्सेस हैं, काफी करीब या पास होने पर लगेंगे, जैसे ही दूरी बढ़ा देंगे खत्म हो जाएंगे। वेरिएशन विद डिस्टेंस, दूरी बढ़ाने के साथ साथ शुरू में कुछ घटोतरी होती है इनके अंदर। ये देखिए वेरिएशन बनाया हुआ है, ये डिस्टेंस और इधर पोटेंशियल एनर्जी वगैरह की बात की है खैर, तो ये डिस्टेंस बढ़ाने पे थोड़ा घटते बढ़ते हैं, लेकिन जैसे ही डिस्टेंस काम भर की बढ़ेगी खत्म हो जाएंगे। चार्ज इंडिपेंडेंट बिहेवियर होता है इनका। चार्ज इंडिपेंडेंट बिहेवियर का मतलब ये न्यूक्लियॉन न्यूक्लियॉन के बीच भी लगते हैं, न्यूक्लियॉन प्रोटॉन के बीच भी लगते हैं, प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच भी लगते हैं। प्लस चार्ज है या नहीं है उससे कोई लेना देना नहीं है। सैचुरेशन इफेक्ट, तो सैचुरेशन इफेक्ट में क्या होता है कि ये अपने बाजू वाले के यानी नेबरिंग न्यूक्लियॉन जो है पड़ोसी, उसी से इंटरेक्ट करते हैं, बाकी दूर वाले से इंटरेक्शन नहीं करते। जो नेबरिंग न्यूक्लियॉन है उनसे ही इंटरेक्शन होगा, तो ये होता है saturation effect. Spin dependent character, तो ये डिपेंड करते हैं, अगर अपनी ही चीज पे मान लीजिए कोई न्यूक्लियॉन ऐसे ऐसे घूम रहा है, स्पिन कर रहा है, जैसे बॉल स्पिन कराते हैं, तो वो स्पिन अगर कर रहा है तो उस पर भी डिपेंड करता है फोर्स कितने कम और ज्यादा है।
साथ में एक्सचेंज फोर्सेस, ये एक्सचेंज फोर्सेस होते हैं, मान, और रिसर्च की गई और ये पाया गया कि जो न्यूक्लियॉन्स न्यूक्लियॉन्स के बीच में फोर्स लग रहा है इसमें बहुत सारे पार्टिकल्स का आदान प्रदान होता रहता है, जैसे मेसॉन्स वगैरह भी बोलते हैं। तो मेसॉन्स के आदान प्रदान से ये डेवलप करते हैं। तो एक्सचेंज फोर्सेस हैं, एक दूसरे को पार्टिकल वगैरह एक्सचेंज करते हैं जिससे लगते हैं। लेकिन वो मेसॉन्स वगैरह की डिटेल थ्योरी आपको पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, हायर क्लासेस में आप पढ़ेंगे। तीसरी बात नॉन सेंट्रल, ये क्या लिखा हुआ है, non central forces, non central forces, यानी ये जो फोर्सेस होते हैं ये न्यूक्लियॉन न्यूक्लियॉन के बीच में जब लगते हैं तो ऐसा नहीं समझिए कि जो लाइन है उसी के अलॉन्ग लगते हैं, ऐसा नहीं लगता है। जैसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस वगैरह पढ़े थे कि सेंट्रल फोर्सेस होते हैं, ये हो सकता है दो न्यूक्लियॉन हो और ये न्यूक्लियॉन इसको इस तरफ धक्का मार रहा हो, ऐसा भी हो सकता है। तो नॉन सेंट्रल फोर्सेस होते हैं, ये बात भी पकड़ के रखनी होगी। तो ये थोड़ा सा बिहेवियर और न्यूक्लियर फोर्स का हमें आइडिया मिल जाता है। आइए आगे की बात करते हैं हम लोग, mass defect and packing fraction. ठीक है, मास डिफेक्ट क्या होता है ये समझ लेते हैं। The difference between the rest mass of a nucleus and the sum of the rest masses of its constituent nucleons is called its mass defect. क्या मतलब हुआ? मतलब है मान लीजिए न्यूक्लियस है, थोड़ा सा बड़ा बनाया आपको समझाने के लिए, इसमें तीन प्रोटॉन हैं और, और दो न्यूट्रॉन है समझिए, और इसका मास जो लिया है आपने वो सपोज करते हैं मास ऑफ न्यूक्लियस कितना है, एम। तो मास डिफेक्ट आप किसे बोलोगे? हम लोग इनका अलग अलग, यानी मास ऑफ प्रोटॉन जो होता है, क्योंकि तीन है, तीन से मल्टीप्लाई कर दो, न्यूट्रॉन मास ऑफ न्यूट्रॉन है उसको दो से मल्टीप्लाई कर दो, इन मासेस को जोड़ोगे तो इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं ना ये इन न्यूक्लियस के, ये क्या है न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में ये जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स है, जो आइटम है, इनके अलग अलग मासेस को जोड़ लिया, ये ये जोड़ने के बाद यानी three mass of proton plus दो मास ऑफ न्यूट्रॉन में से ये जो मास है टोटल अब वो घटा देते हैं, क्योंकि ये दोनों बराबर नहीं होते, फर्क हो जाता है। इसी वजह से इस नंबर को बोलते हैं मास डिफेक्ट। अब ये देखिए, ये जो चीज जनरल एक एग्जांपल दिया, इसी को आप कैसे लिख सकते हैं? मान लीजिए इसका एटॉमिक नंबर Z है, तो एटॉमिक नंबर का मतलब है कितने प्रोटॉन हैं, तो Z को एमपी से मल्टीप्लाई कर दिया मास ऑफ प्रोटॉन से। और न्यूट्रॉन कैसे निकालते हो? A में से Z घटा के, आपको सिखाया था अभी, तो A में से Z घटाया तो ये क्या आ गया, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स, इसको मल्टीप्लाई कर दिया Mn से, ये हो गया इसके कॉन्स्टिट्यूएंट का मास। और मास ये क्या है, मास ऑफ न्यूक्लियस।
जब न्यूक्लियस पूरा बना हुआ है, और इसको इसमें से घटा दीजिए, जो वैल्यू आएगी मास डिफेक्ट कहलाती है। ये सेम नहीं होती, फर्क होती है। इसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है, सवाल भी इस पे बनते हैं। तो ये मास डिफेक्ट आप समझ गए कि इसके कॉन्स्टिट्यूएंट का जो मास है वो जोड़ लीजिए और उसमें से टोटल जो एटम, जो न्यूक्लियस का मास है वो घटा मारिए, मास डिफेक्ट आ जाएगा। ठीक है साहब। अच्छा, एक एग्जाम्पल आ जाता है या सवाल आ जाता है, बड़े अच्छा सा करेंगे, ये सवाल इंपॉर्टेंट होते हैं, ध्यान रखिएगा। When four hydrogen nuclei combine to form a helium nucleus, चार हाइड्रोजन nuclei हमें वन एच वन मिलके हमें क्या बना रहे हैं, हीलियम का two H E four. Estimate the amount of energy in MEV in this process, यानी इन दिस प्रोसेस में एनर्जी रिलीज कर रही वो कितनी होगी in the process of fusion, क्योंकि दोनों को मिला रहे हो, इसको चार को मिलाए हो और ये हीलियम बनाए हो। तो देखिए एनर्जी का रिलेशन होता है एमसी स्क्वायर से, और ये क्या जो होता है मास डिफेक्ट, ठीक, यानी कि हम लोग जब इसको चार को अलग अलग जोड़ेंगे और जो ये फाइनली बना है वो, वो कम मास का बनेगा, तो मास खर्चा हो गया। यहां मान लीजिए एक किलो था और ये बना कितना पॉइंट नाइन नाइन, तो पॉइंट जीरो वन का किलोग्राम मास खर्चा हो गया, वो मास एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा। समझाने के लिए बात बताइए आपको, ठीक है, यही चर्चा हम करेंगे। और हमको ये मालूम है कि एक एटॉमिक मास यूनिट या शॉर्ट में वन एटॉमिक मास यूनिट हमको 931 एमईवी प्रदान करती है, ये एनर्जी है, आपको समझाया था मैंने स्लाइड के शुरू में ही, और ये मास की यूनिट है। तो इसका हमका रिलेशनशिप हम लोगों ने पहले ही निकाल रखा है, इसका इस्तेमाल करेंगे और चर्चा को बड़ा आसान कर देंगे। आइए, तो ये देखिए कहां है, ये है <laughs> एनर्जी रिलीज्ड। तो आप समझ गए, एक करती थी एनर्जी रिलीज्ड, एक एएमयू करता था 931, तो डेल्टा एम एएमयू कितना करेगा, वन एएमयू करता था 931 एमईवी, तो डेल्टा एम कितना करेगा, तो एनर्जी हो जाएगी डेल्टा एम इंटू 931 एमईवी। बात पकड़ में आ गई हमको, बड़ी अच्छी बात, यही लिखा हुआ है। अब डेल्टा एम कितना ये निकालना है, कौन सी बड़ी बात। तो हाइड्रोजन का एक का दिया है इतना एटॉमिक मास, चार हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जो मास आएगा उसमें से मास ऑफ हीलियम हम एएमयू में घटा मारेंगे, वो तो एक ही बन रहा है। बहुत अच्छी बात। एनर्जी रिलीज कितनी हो गई, इस ये फैक्टर क्योंकि ये मास डिफेक्ट है, और इंटू 931 यहां से सीखा हमने। अब देखिए फोर लिखा इंटू मास ऑफ एक एटम न्यूक्लियस, तो न्यूक्लियस का 7825 पुट कर दी और यहां पर 4.002603 पुट कर दी। इसको सॉल्व कर लीजिए, जितनी वैल्यू आएगी उसको 931 से मल्टीप्लाई मार दीजिए, ये वैल्यू आ गई 26.72 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट और आपका सॉल्व हो गया सवाल। ऐसे सवाल वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए इस बार, और क्योंकि रेडियो एक्टिविटी तो है नहीं तो सवाल पूछेंगे न्यूमेरिकल तो ऐसे ही पूछना पड़ेगा। बहुत सरल होते हैं, थोड़ी सी जानकारी, थोड़ा सा एक दो सवाल का प्रैक्टिस, आपका काम जाएगा बन। चलिए आगे समझते हैं, एक और सवाल लेते हैं हम लोग। In a typical nuclear reaction, ये आपको न्यूक्लियर रिएक्शन दे रखी है, although number of nucleons is conserved, देखिए नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन्स कंजर्व्ड है, yet energy release, number of nucleons conserved होने का मतलब समझ रहे हैं, एक और एक जोड़ा तो दो आ गया, और ये दो और दो जोड़ा तो ये तीन आ गया, और न्यूट्रॉन के ऊपर एक न्यूट्रॉन है तो चार आ गया, तो नंबर ऑफ न्यूट्रॉन बराबर है, नंबर ऑफ न्यूक्लियॉन बराबर है, यानी नंबर ऑफ प्रोटॉन और नंबर ऑफ न्यूट्रॉन संख्या समान है, फिर भी एनर्जी रिलीज होती है। आखिर क्यों? तो आप समझदार हैं, अभी देखा हम लोगों ने मास डिफेक्ट, यानी जो इनका जो मास है वो ज्यादा होता है और यहां इसका हीलियम जब बन रहा है तो मास कम होता है। आपको समझाने के लिए मैंने बताया था कि मान लो ये एक किलो का है और ये बन जाता है 0.9 केजी का, समझाने के लिए। तो जो 100 ग्राम, 100 ग्राम घटा वो 100 ग्राम एनर्जी दे रहा है। समझाने के लिए ग्राम किलोग्राम बोला है, इसका लेना देना इतनी बड़ी यूनिट थोड़ी होगी, लेकिन समझाने के लिए जैसे आप फील कर पाए। तो mass defect between the reactant and product nuclei delta is equal to M delta M mass defect into C square, इसकी वजह से एनर्जी रिलीज होती है। ये जानकारी आपसे अक्सर पूछ लेते हैं, आप पढ़ने वाले बालक हैं या अभी तो समझ ही रहे हैं, फटाफट कर दीजिएगा, खेल खत्म। आ जाओ भाई आगे, मास पैकिंग फ्रैक्शन की बात करते हैं। तो पैकिंग फ्रैक्शन क्या होता है साहब? मान लो पूछ ले what is the meaning of packing, packing fraction, explain, तो कर दो एक्सप्लेन, उसमें क्या बात। तो पैकिंग फ्रैक्शन क्या है? The packing fraction of a nucleus is its mass defect per nucleon. Mass defect को पर न्यूक्लियॉन, पर न्यूक्लियॉन मतलब मास नंबर से कर दो divide, mass number, mass number क्या होता था? ए। बस खेल खत्म हो गया। तो packing fraction of a nucleus equal to mass defect upon mass number, खेल खत्म हो गया। इसको शॉर्ट में लिखना चाहो तो मास डिफेक्ट होता है डेल्टा एम और एटम मास नंबर होता है ए, इसे ही बोलोगे पैकिंग फ्रैक्शन। बस if packing fraction is positive in nature, positive मतलब पॉजिटिव आ जाए, देन न्यूक्लियस को बोलोगे अनस्टेबल। तो if packing fraction is negative then it indicates that some mass has been converted into energy, अगर नेगेटिव है तो, which binds the nucleus together and so the nucleus is stable. और अगर पैकिंग फ्रैक्शन नेगेटिव है तो न्यूक्लियस होगा स्टेबल, और जब packing fraction positive in nature है तो न्यूक्लियस है अनस्टेबल, और जब निगेटिव इन नेचर है तो न्यूक्लियस है स्टेबल। इतना भी ध्यान रख लो।
आगे समझने के प्रयास करते हैं न्यूक्लियर फिजन। न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन भी कोर्स में, इसको भी फटाफट देख लेते हैं, बड़े आराम से आपका काम बन जाएगा साहब। तो न्यूक्लियर फिजन में जानते हो ये रिएक्शन आप बहुत सालों से पढ़ रहे हो बेटा, इसको याद करके रखना, टेंथ में भी इस्तेमाल की थी आपने, अगर नहीं याद की थी तो आप कर लेना। तो the phenomena in which a heavy nucleus, fission का मतलब होता है टूटना, फिजन टूटना, तो एक हैवी न्यूक्लियस टूट जाएगा दो छोटे न्यूक्लियस में, खेल खत्म। तो the phenomena in which a heavy nucleus, जिसका, जिसका कि मास नंबर 230 से ज्यादा है normally, when excited splits out into two lighter nuclei, smaller nuclei of nearly, nearly comparable masses is called nuclear fission. और रिएक्शन ये पकड़ के रखो, बड़ी फेमस रिएक्शन है यूरेनियम वाली। अब आपको क्या पढ़ के सुना है, आप 92, 235 यू 92 बोल दो प्लस 0 एन वन और क्रिप्टॉन बन जाता है 36 वगैरह वगैरह, आप, आप देख ही रहे हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर बेटा टाइपिंग मिस्टेक हो गई थी, ये बेरिलियम यहाँ पर लगा ही नहीं है, तो इसको आप और इंक्लूड कर लीजिएगा। तो क्रिप्टॉन में बेरिलियम में ये टूट जाएगा, तो ये मोर और लेस देखिए आपस में काफी इक्वल टाइप के आ जाते हैं और ये रिएक्शन बनती है। तो इस रिएक्शन में यहाँ पर ये टाइपिंग मिस्टेक थी, इसको आप जोड़ लेना यहाँ प्लस 141 बी ए 56, तो इस रिएक्शन में यहाँ पर इसको प्लस करने पे यहाँ पे लिख देना, मैं दोबारा लिख देता हूँ 235 यू 92 प्लस इसमें स्लो मूविंग न्यूट्रॉन लगा और बन गया आपका 56 141 प्लस क्रिप्टॉन 92 के आर 36 और प्लस 3 न्यूट्रॉन और निकले और एनर्जी निकली। तो इस इक्वेशन को आपको पकड़ लेना है, ऊपर वाली में रह गया था टाइप करने में, तो ये आप पकड़ लीजिएगा, ये आपका फाइनल इक्वेशन रहेगी जो आप न्यूक्लियर फ्यूजन के लिए इस्तेमाल करेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे की बात करते हैं हम लोग। अब देखिए एनर्जी जो आई फिर यहाँ पे, क्योंकि वो कॉपी पेस्ट किया गया होगा तो यहाँ पर मिसिंग है छप्पन एक सौ इकतालीस। तो यहां पर देखिए ये सोर्स ऑफ एनर्जी क्या है, मास डिफेक्ट। कैसे पता कर रहे हैं, देखिए इनिशियल मास कितना था अपना यूरेनियम और न्यूट्रॉन का, तो इसके मासेस को जोड़ लिया एएमयू के फॉर्म में। ये देखिए इसका जितना था उतना लिख दिया, न्यूट्रॉन का जितना था उतना लिख दिया, ये आ गया इसका टोटल इनिशियल। फाइनल ये जो बना, ये पूरी कहानी जो बनी, इसके मास को देखते हैं तो ये जोड़ा, देखिए इसका मास इतने एएमयू, क्रिप्टॉन का इतने, तीन इंटू न्यूट्रॉन का इतना, इसको जोड़ा, ये आंसर आया। देखिए इसमें और इसमें फर्क है, तो जो फर्क आपको मिल रहा है ये घट गया ना, दिस इज लेस, तो ये जो 36 था ये तो 25 है, तो मास कम हो गया, तो जो मास डिफेक्ट हुआ, कमी आई, वो एनर्जी में तब्दील कर गई। तो यहां पर आप घटा लीजिए दो एएमयू में 236 पॉइंट जो भी है, इसमें से ये घटाया, सब्सट्रैक्ट किया और आपको वैल्यू मिल गई 0.2153 एएमयू। आप जानते हैं एक एएमयू एनर्जी देता है 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, तो इतने एएमयू कितनी एनर्जी देगा, कन्वर्ट कर लिया, करीब करीब 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट मिली। यानी इस रिएक्शन में एक से ही हमको ये जो एनर्जी क्यू है वो 200 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट की एनर्जी मिलती है, जो कि काफी ज्यादा है, बहुत ज्यादा है। ये न्यूक्लियर फिजन का, न्यूक्लियर जो अपना फिजन है उसका एडवांटेज है कि एनर्जी बहुत रिलीज कर देता है। ठीक है, आगे समझने का प्रयास करते हैं। लेकिन ये जो न्यूक्लियर रिएक्शन होती है, चैन रिएक्शन होती है, तो हमको कंट्रोल्ड रिएक्शन चाहिए होती है, वरना क्या होगा, भड़बड़ा के रिएक्शन बम बम की तरह हो जाएगी। जो एटम बम था ना, जो एक बार होना नहीं चाहिए था लेकिन गिराया गया था नागासाकी हिरोशिमा के ऊपर, यूएस ने गिरा दिया था, तो वो बम में अनकंट्रोल्ड चैन रिएक्शन करवा दी गई थी फिजन वाली, तो वो डाला गया और धमाके से एनर्जी इतनी रिलीज हुई कि जो भी उसकी चपेट में आया सब मकान वकान टावर एकदम पिघल गए, समझ लीजिए इतनी एनर्जी हो जाती है। आदमियों की तो बात ही छोड़ दीजिए, कई सालों बाद तक डीएनए तक में चेंज हो गया, पता लगा कोई बेचारा एक बिना आंख के पैदा हो रहा है, किसी को कैंसर हुआ जा रहा है, किसी का डिसेबल हो गया, ये सब दिक्कतें होनी शुरू हो गई बहुत सालों बाद भी। तो the number of fission taking place at each successive stage goes on increasing at a rapid rate. एक से टूटा, फिर दो, फिर दो से चार, चार से छह, तीन तीन न्यूट्रॉन निकल रहा है, तो एक से तीन, फिर तीन से फिर एक से फिर तीन, तो एक से तीन निकला भाई, एक मान लीजिए तीन न्यूट्रॉन बने, ये तीन न्यूट्रॉन, अब इससे फिर तीन तीन बने, तो देखिए एक ही एक ही स्टेप में कितना हो गया, यहां था एक, यहां है तीन और यहां है नौ, और अगले में तो भाई साहब कितने हो जाएंगे जान ही रहे, नौ इंटू तीन सत्ताईस, और अगले में तो सत्ताईस इंटू तीन, एक ही झटके में इतनी एनर्जी रिलीज होने लगेगी कि संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो अनकंट्रोलेबल चैन रिएक्शन अगर होगी तो बम का शेप ले लेगी। If a chain reaction is started in a fissionable material having mass greater than the critical mass, critical mass अभी एक डेफिनेशन आगे आएगी, उसे समझ लीजिए इतना मास हो कि चैन रिएक्शन आगे हो पावे। मास कम होगा तो खत्म हो जाएगी, कम मास में फोड़ फाड़ के, थोड़ा मास ज्यादा होगा तो लंबी चलेगी, तो वो क्रिटिकल मास जहां चैन रिएक्शन आगे मूव कर सकती है, उससे क्रिटिकल मास अगर ज्यादा होगा then the reaction will accelerate at such a rapid speed या rate that the whole material will explode within a microsecond. Second भी नहीं लगेंगे, बम भाम।
Liberating huge amount of energy, such a chain reaction is called uncontrolled chain reaction. ये बम का रूप ले लेती है, जैसा मैंने अभी छोटा सा एग्जांपल दिया, आप कनेक्ट कर पाए होंगे। अब बात करते हैं हम लोग कंट्रोलेबल कंट्रोल चैन रिएक्शन की। अगर हम इसको कंट्रोल कर लेते हैं, जो कि करते भी हैं, तो हमारे पावर प्लांट्स लगे हुए, न्यूक्लियर एनर्जी की जो पावर प्लांट से बिजली पैदा की जाती है वो इन्हीं विधि से पैदा की जाती है। ठीक, तो the chain reaction can be controlled by absorbing a suitable number of neutrons. भाई न्यूट्रॉन जो निकल रहे हैं, जो रिएक्शन को आगे ले जा रहे हैं, उनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं हम लोग। तीन निकले, तीन से नौ निकले, अब नौ में से पता लगा पांच आपने एब्जॉर्ब कर लिए, सात एब्जॉर्ब कर लिए, तो दो ही तो बचे, फिर आगे बढ़ने लगे, फिर एब्जॉर्ब कर लिए, तो इससे कंट्रोल किए रहते हैं, फिर हमारी बम नहीं बन पाता और एनर्जी जो रिलीज होती है उसको पावर प्लांट में जनरेट कर लेते हैं हम लोग। और इस तरीके से इस रिएक्शन को हम बोलते हैं कंट्रोल्ड चैन रिएक्शन, क्योंकि हम कंट्रोल कर लेते हैं उनको। ठीक है साहब, अब थर्मल न्यूट्रॉन्स एंड मॉडरेटर्स क्या होते हैं ये भी समझ लो। The neutrons produced in fission, fission में nuclei has average kinetic energy 2 million electron volt. Such neutrons are called fast neutrons. जो न्यूट्रॉन्स निकलते हैं उनमें एनर्जी बहुत ज्यादा होती है, 2 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। इतनी एनर्जी से ये न्यूक्लियर रिएक्शन को आगे जनरेट नहीं कर सकते। कोई भी चीज को मान लीजिए न्यूट्रॉन जाता है किसी न्यूक्लियस में फोड़ता है तो स्लो होना चाहिए, बहुत तेजी से फोड़ेगा तो भक से निकल जाएगा। जैसे कोई भीड़ है तो भीड़ में कोई चीज घुसेगी बहुत तेजी से, तो जब तक भीड़ में हलचल हो तब तक सट करके वो निकल जाएगी कि अरे क्या हुआ, बस कुछ हुआ नहीं, टूटा फूटा नहीं। लेकिन कोई चीज अगर धीरे घुसी और अटक गई वहां जाके, फिर धीरे धीरे जा रही है तो डिस्कम्फर्टेबल हो जाएगा, वो भीड़ छट जाएगी। पता लगा 50 लोग खड़े, 5 लोग घुसे और धीरे धीरे घुस रहे हैं तो सब दूर दूर हट जाएंगे, अरे भाई निकलने दो। और कोई ऐसे निकल गई तो झटका सबको लगेगा, लेकिन अलग होने की जरूरत नहीं पड़ेगी, जब तक समझेंगे तब तक पार हो गई। The slow moving neutrons of energy, ये देखिए यार called thermal electron, thermal neutrons, जिनकी एनर्जी कम होती है, स्लो मूविंग, वो ही न्यूक्लियर जो प्रोसेस होता है उसको आगे बढ़ा पाने की सामर्थ्य रखते हैं। Any substance which is used to slow down fast moving neutrons, ज्यादा एनर्जी से कम एनर्जी की तरफ अगर हमको चैन रिएक्शन को आगे बढ़ाना है तो जो तेज इलेक्ट्रॉन, ज्यादा एनर्जी वाले न्यूट्रॉन्स हैं उनको कम एनर्जी में तब्दील करना पड़ेगा, जिससे कि वो न्यूक्लियस को फोड़ पाने की क्षमता रखे। समझ रहे हैं? तो उस चीज को देखते हुए उसी उन्हीं चीजों को हम बोलते हैं thermal. Any substance which is used to slow down fast moving neutrons to thermal energy is this one is called moderators. जो जिन पदार्थों की मदद से, जिन मटेरियल की मदद से हम एनर्जी को कम कर पाते हैं उन्हें बोलते हैं मॉडरेटर्स। और D2O is the commonly used moderator. जो पानी होता है इसका आइसोटोप वगैरह इस्तेमाल, ड्यूटेरियम वगैरह इस्तेमाल करते हैं, जिससे अच्छा मॉडरेटर की तरह वो काम आता है। तो a good moderator has two properties, यहाँ पे जो इस्तेमाल करते हैं उसके अलावा जो मॉडरेटर होते हैं उनमें क्या खास बातें होनी चाहिए।
It slows down neutrons by elastic collision. वो न्यूट्रॉन को, तो गुड मॉडरेटर्स की जैसी बात कर रहा था कि it slows down neutrons by elastic collision, वो इलास्टिक कोलिजन से उसको स्लो डाउन कर दे। It does remove neutrons from the system by absorbing them, और न्यूट्रॉन्स को कुछ एब्जॉर्ब भी कर ले जिससे कि अनकंट्रोलेबल रिएक्शन ना बने। ये मॉडरेटर्स की कहानी होती है। अब देखिए डिफिकल्टीज, अब चैन रिएक्शन आप कराना चाहते हैं उसमें डिफिकल्टी क्या, ऐसा नहीं कि डाला चैन रिएक्शन होने लगी, इतना आसान नहीं है। उसमें दिक्कत क्या होती है, न्यूट्रॉन लीकेज। मान लीजिए जो न्यूट्रॉन फूट के तीन बने, मतलब रिएक्शन में तीन तीन बनने थे ना, तीन न्यूट्रॉन, ये देखो अब आप सोचोगे तीन कहाँ बनने हैं, ये जो फिजन रिएक्शन थी समझ लें, जिससे हमें कॉन्फिडेंस बढ़ जावे, अरे दिख जाओ भाई कहाँ चली गई, बहुत लंबी दूरी पर है। ये देखिए तीन न्यूट्रॉन जो बन रहे थे, एक रिएक्शन में तीन न्यूट्रॉन खड़े हो रहे थे, तो ये जो तीन न्यूट्रॉन साहब बनते हैं इनकी कहानी दिखाता हूं। अब इसमें न्यूट्रॉन लीकेज भी हो जाता है। न्यूट्रॉन लीकेज होने का मतलब क्या है, न्यूट्रॉन लीकेज होने का मतलब है कि जो तीन न्यूट्रॉन बने हैं इनमें से ये तीन आगे मटेरियल यूरेनियम से भिड़ते नहीं हैं, निकल लेते हैं कहीं और, लीक कर जाते हैं। तो न्यूट्रॉन बने तीन, तीन से आगे भी बनेंगे, लेकिन ये जब भिड़ेंगे नहीं, कहीं और चले जाएंगे तो टक्कर नहीं खाएंगे, तो तीन बनाएंगे नहीं, तो न्यूट्रॉन लीकेज हो जाती है कि न्यूट्रॉन एक से तीन बने और तीन में दो लीक कर गए, आगे टक्कर नहीं मारी, लीक कर गए, नहीं टक्कर हुई, एक ही की हुई, तो चैन रिएक्शन नहीं बन पा रही है, फिर ये दिक्कत होती है। दूसरी न्यूट्रॉन की एनर्जी, अब ये एनर्जी जो लेके चलते हैं बहुत फास्ट होती है, मैंने बताई, तो एनर्जी बहुत तेज होती है, अगर इनको ऐसी एनर्जी पे ही कराएं चैन रिएक्शन तो नहीं होगी, वो एटम, एटम के न्यूक्लियस को हिट नहीं करेंगे, करेंगे भी तो बाहर से निकल जाएंगे पार करके, उसका कोई भी फूटेगा नहीं, फिजन नहीं होगा, ठीक है। न्यूट्रॉन कैप्चर, न्यूट्रॉन कैप्चर में भी क्या होता है कि कुछ यूरेनियम अगर जो न्यूट्रॉन्स फास्ट मूविंग रहते हैं उनको वो खुद भी एब्जॉर्ब कर लेता है यूरेनियम, तो न्यूट्रॉन कैप्चर वहां चला जाता है। तो ये तीन तरह की इश्यूज आते हैं जिसमें हम चैन रिएक्शन नहीं हो पाती। एक तो न्यूट्रॉन का लीकेज, दूसरा फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन को हम धीरे नहीं कर पा रहे हैं तो फोड़ नहीं रहा है, तीसरा यूरेनियम खुद भी उनको एब्जॉर्ब कर लेता है, कभी-कभी करता रहता है, जिसकी वजह से हमारा आगे चैन रिएक्शन नहीं बढ़ पाती। आगे बात करते हैं मल्टीप्लिकेशन फैक्टर। ये भी पूछा जाए तो बिल्कुल नहीं घबराना है, बड़ी सरल सी बात है। The multiplication factor of a fissionable mass is defined as the ratio of the number of neutrons present at the beginning of a particular generation to the number of neutrons present at the beginning of the previous generation. तो यहां देखिए K है, रेशियो है number of neutrons present at the beginning of one generation, यानी जो पहली कोई रिएक्शन हो रही है स्टार्टिंग में कितने हमारे न्यूट्रॉन्स प्रेजेंट थे, सपोज एन प्रेजेंट थे। अब लग रहा है कि इसके पहले वाले में number of neutrons present at the beginning of the previous, previous कोई रिएक्शन हुई होगी तो यहां पर कितने मौजूद थे, मान लो यहां एन वन थे, यहां एन टू थे, तो N two upon N one को कह दोगे क्या, आप मल्टीप्लिकेशन फैक्टर कि भाई इसमें जितने थे अब जो हैं वो कम है कि ज्यादा है। अगर N2 N1 से ज्यादा है तो ज्यादा न्यूट्रॉन उपलब्ध हो पा रहे हैं अब, ऐसा मतलब हो गया। तो देखिए K is one the chain reaction grows, यही तो मतलब रहा। अगर N2 is greater than N1 और यहां ये वैल्यू क्या है N2 upon N1, तो अगर N2 ज्यादा है यानी अब अगले दौर में और न्यूट्रॉन पैदा हो जाएंगे, तो हमारा जो रिएक्शन है चैन रिएक्शन वो ग्रो कर जाएगी, ज्यादा न्यूट्रॉन आ रहे हैं, ज्यादा आगे स्ट्राइक करेंगे। अगर हमारा K की वैल्यू वन है यानी जितने प्रीवियस जनरेशन में थे उतने ही अभी हैं, दोनों मान लो बराबर हैं, पांच पहले थे पांच अब भी हैं, then chain reaction remains steady, तो जो चैन रिएक्शन चल रही है वो चलती रहेगी, बड़ी सिंपल सी बात है। और मान लीजिए कम है, K is less than one, यानी यहां थे सौ न्यूट्रॉन अब बन हो गए पचहत्तर, तो घट गए, तो घटने में क्या होगा, घटने में चैन रिएक्शन हमारी ग्रेजुअली डाइज आउट, यानी चैन रिएक्शन कमजोर पड़ जाएगी। सौ थे पचहत्तर, अगली बार पचहत्तर से पचास, फिर पचास से पच्चीस, और हो सकता है बंदी हो जाए मामला। तो इस तरीके से इसकी बात करते हैं हम लोग, क्या मल्टीप्लिकेशन फैक्टर, इसको याद कर लीजिए, ध्यान रखिए, बड़ी आसान सी बात है। ठीक है, आगे लेके चलते हैं हम लोग। Critical size and critical mass, वहां क्रिटिकल मास की बात हुई थी ना, अब देखिए यहां पर, यहां लिखा the size of the fissionable material for which the multiplication factor K is equal to one. जिस K is equal to one के लिए जो साइज हमारा होना चाहिए उसको बोलते हैं क्रिटिकल साइज, और जो मास उस समय होता है उसको बोलते हैं क्रिटिकल मास। कहने का मतलब यही हो गया, जहां पर हमारी चैन रिएक्शन स्टेडली आगे बढ़ती रहे, यानी जो न्यूट्रॉन अगर सौ अभी डेवलप हुए थे तो अगली रिएक्शन के बाद भी सौ ही बने, तो वो मास जो ये ऐसा करने दे तो सौ के सौ बनते रहेंगे तो स्टेडली चलती रहेगी, उतना मास कम से कम, तो उसे बोलते हैं क्रिटिकल मास, और उस साइज को बोलते हैं क्रिटिकल साइज। ये भी बात समझ में आ जाती है, कोई विशेष बात नहीं। अब देखिए ये न्यूक्लियर रिएक्टर, ये क्लास टेंथ में भी आपने पढ़ा था रिएक्टर, अगर आप ध्यान दें, याद हो आपको, तो ये क्या होता है, it is a device in which a nuclear chain reaction is initiated, maintained, शुरू की जाती है, लगातार चलाई जाती, मेंटेन की जाती है और कंट्रोल की जाती है। तो ऐसी डिवाइस को क्या बोलते हैं, nuclear reactor. It works on the principle of control chain reaction and provides energy at a constant rate. तो ये होगा साहब न्यूक्लियर रिएक्टर्स, जैसा आपने पढ़ा ही था। ये चैम्बर होता है, यहाँ पर यूरेनियम रॉड डाली जाती है कंट्रोल करने के लिए, कंट्रोल रॉड्स होती है, मॉडरेटर पानी भरा होता है ड्यूटेरियम वाला, और यहां से जब ये रिएक्शन चालू होती है तो काफी एनर्जी निकलती है। एक निकलने के बाद यहां पर देखिए वाटर है, हीट एक्सचेंज होगा, खूब पानी गर्म हो जाएगा, स्टीम फ्लो करेगी, यहां पर आपका जनरेटर है उसको घुमाएगी तो जनरेटर बिजली बना देगा, फिर ठंडा होकर वापस आ जाएगा, और कूलेंट साथ में चलाते हैं, इसे आप कूलेंट सप्लाई करते रहे एनर्जी का यहाँ पे बराबर।
यहाँ पे हॉट कूलेंट जाएगा गर्म होके, जो आपकी गाड़ियों में भी कूलेंट पड़ता है, आप ध्यान दीजिएगा, तो गर्म होके जाएगा, पानी को एनर्जी दे देगा, ठंडा होके वापस चला आएगा, फिर यहाँ रिएक्शन होगी, एनर्जी मिलेगी, फिर गर्म होके जाएगा। तो बेसिकली बेसिक चीज़ है, बहुत डिटेल्स के जाने की आवश्यकता नहीं है, आपने टेंथ में इसको पढ़ा ही है। डायग्राम संभाल लीजिएगा, आ जाए तो लिख दी, बना दीजिएगा, आता कम है ये बनाने को, फिर भी आपको आना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट है। न्यूक्लियर रिएक्टर के कुछ पार्ट्स हैं, nuclear fuel, nuclear moderator, control rod, coolant, shielding. ये आपने देखा वहां पे शील्डिंग का, शील्डिंग का मतलब ये हो गया कि भाई इस पूरे चैम्बर को ना बहुत कंक्रीट वगैरह की बहुत चौड़ी चौड़े दीवालों के अंदर रखते हैं, क्योंकि रेडियो एक्टिव मटेरियल रहता है ना यूरेनियम वगैरह, तो उसका रेडिएशन काफी खतरनाक होता है, तो शील्डिंग विल्डिंग की बात कर ली जाती है। Uses of nuclear reactor, nuclear reactor हमारे लिए फायदेमंद क्या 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 यूजेस हैं, तो in the generation of electric power, main cheese electric power generate करता है हमारे लिए। In the production of fast neutrons which are needed in nuclear bombardment, और भी न्यूक्लियर बम्बार्डमेंट में इस्तेमाल हो सकता है। In producing fissile material like plutonium which is used in atomic bombs. तो कई तरह के यूजेस होते हैं, ये इसके यूजेस हैं जो आप दिमाग में रख सकते हैं साहब। आगे बात करते हैं दूसरी बड़ी शानदार रिएक्शन, न्यूक्लियर फ्यूजन। अब क्या है कि अभी तक हम लोग न्यूक्लियर फ्यूजन तो करा पाए हैं धरती पर और उसका फायदा भी उठा रहे हैं, लेकिन न्यूक्लियर फ्यूजन हम नहीं करा पाए, जबकि जो न्यूक्लियर फ्यूजन है वो बहुत ही ज्यादा एनर्जी देती है। एटम बम बना है न्यूक्लियर फ्यूजन के लॉजिक पर, कॉन्सेप्ट पर, और न्यूक्लियर फ्यूजन पर हाइड्रोजन बम बना है। हाइड्रोजन बम की जो परिकल्पना की जाती है, कई लोगों ने कहा है कि बड़े-बड़े देश अमेरिका वगैरह ने ऑलरेडी बना के समुद्र के अंदर तैनात कर दिए हैं, भगवान जाने सही है गलत है, सुनने में ऐसा आता है। तो कुल मिला के बात की जाए तो जो फ्यूजन है वो फ्यूजन में एनर्जी बहुत ज्यादा निकलती है। और दूसरी अच्छी बात क्या है कि जो पॉल्यूशन फैलाता था अपना फ्यूजन रेडियो एक्टिव मटेरियल की इन्वॉल्वमेंट की वजह से, वो ये पॉल्यूशन नहीं है इसके अंदर, ये पॉल्यूशन फ्री है। तीसरी बात, रेडियो एक्टिव मटेरियल कम जो इस्तेमाल हो सकते हैं फिजन में वो बहुत ही लिमिटेड उपलब्ध हैं, और फ्यूजन में जो हमें इस्तेमाल करना है रॉ मटेरियल वो प्लेंटी में मौजूद है। बस सवाल इसका है कि इसको हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। जब कर पाएंगे तो एनर्जी भर भर के मिलेगी, चिंता मत कीजिए, 24 घंटे में 48 घंटे की बिजली आएगी। <laughs> एनीवे आगे समझ चलते हैं। तो न्यूक्लियर फ्यूजन क्या है? फ्यूजन, फ्यूज करना, दो चीजें फ्यूज कर रही हैं, तो दो छोटी चीजें फ्यूज करके बड़ा न्यूक्लियस बना लेंगी, बस फ्यूज कर रही हैं, दो छोटी चीजें आई, मिल गई, बड़ी चीज बन गई, बस। तो the process in which two light nuclei combine at extremely high temperature to form a single heavier nucleus is called nuclear fusion. अब जो छोटी चीजें होती हैं इनको आपस में हाई टेम्परेचर हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर चाहिए होता है। हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर पे ही जुड़ती है, वरना क्यों जुड़ेंगी? क्योंकि दोनों न्यूक्लियस है, दोनों न्यूक्लियस प्लस प्लस है ना, रिपल करेंगे। अब जबरदस्ती घुसेड़ना है कि भाई मिल जाओ, तो जब बहुत हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर लगाते हैं यार, तो ये भुस से करके, मतलब आपको आइडिया दे रहे हैं, ये दोनों न्यूक्लियस मिलके एक बड़ा न्यूक्लियस बना लेते हैं, कुछ ऐसा है ना। जबरदस्ती प्लस प्लस है, मिलना नहीं चाह रहे, आपने कहा मिलना पड़ेगा क्योंकि हमारा फायदा इसी में है, ये कहानी। तो the sum of masses before fusion, अब यहां पर सम ऑफ मासेस जो है before fusion is greater than, अब यहां पर जो मास होता है समझाने के लिए कैपिटल एम लिख देते हैं इन दोनों का, और यहां बनना है छोटा एम, तो मास डिफेक्ट हो गया ना, ये बड़ा ये छोटा, मास डिफेक्ट एनर्जी निकालने लगता है, आप जानते ही हैं। After fusion the difference in mass appearing in fusion energy, यही बात भाई, यहां पर m माइनस एम जो हुआ वो क्या हुआ, मास डिफेक्ट, और आप जान ही रहे E is equal to M C square, तो मास डिफेक्ट से एनर्जी बन गई। अब फॉर एग्जाम्पल ये एग्जाम्पल पकड़े रहिए, जहां भी पूछा जाए फ्यूजन, इसको कॉपी पेस्ट मारिए, दिमाग से मतलब छापना है। <laughs> तो one H two plus one H two two H four और ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स ये हीलियम होगा, two H E four plus twenty one point six million electron volt की कहानी बन जाने वाली है। इस तरीके से कहानी बन जाएगी आपकी। अब nuclear fusion, necessary condition for nuclear fusion. अब न्यूक्लियर फ्यूजन चलते चलते आराम से नहीं होता, बड़ी टेढ़ी खीर रही है, ठीक। The high temperature is necessary, इसका बहुत ज्यादा टेम्परेचर चाहिए इसको, बहुत ज्यादा, for the light nuclei to have sufficient kinetic energy so that they can overcome their mutual Coulombic repulsion. मैंने बताया ना, प्लस प्लस है और दोनों एक दूसरे को रिपल करेंगे, दूर भगाएंगे कि मैं, मैं पास नहीं आऊंगा, तो इनको इतनी काइनेटिक एनर्जी दो कि ऐसी की तैसी भड़ाक कर जाएं, घुस जाएं एक दूसरे में, काम खत्म। तो वो काइनेटिक एनर्जी चाहने के लिए आपको टेम्परेचर बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा चाहिए होता है। And comes closer than the range of nuclear force, मतलब इतने पास आ जाएं कि न्यूक्लियर फोर्स एक्टिव हो जाए। जैसे ही न्यूक्लियर फोर्स एक्टिव हो जाएगा पकड़ लेगा वो, है ना। न्यूक्लियर फोर्स कब लगता है? बहुत शॉर्ट रेंज, टेन के और माइनस फिफ्टीन के ऑर्डर का है, मीटर पे लगता है। तो इतनी पास लाते ही काम बनेगा, तो इतने पास लाने के लिए खूब एनर्जी दो, जैसे घड़ाम करके घुस जाएंगे दूसरे में। अब that is why fusion reaction is also called thermonuclear reaction. इसको थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शन भी आप कहते हैं, इसी वजह से इतनी एनर्जी दी गई हीट वाली कि काम हो जाए। हाई डेंसिटी और pressure increases the frequency of oscillations of light nuclei and increases the rate of fusion. आप जान ही रहे हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ कोलिजन वगैरह बढ़ जाएगी और रेट उससे काफी पैदा हो जाएगा। These condition exist in the interior of the sun. सूरज से जो एनर्जी आती है, जो, जो तारों से आती है, तार तो दूर है, पता नहीं चल पाता है, सूरज बहुत पास में है, तो सूरज और तारों से जो एनर्जी आती है उनका टेम्परेचर देखिए बहुत ज्यादा होता है, टू इंटू टेन की पावर सिक्स केल्विन।
इतने टेम्परेचर में ये रिएक्शंस हो रही होती हैं फ्यूजन, और वही सोर्स ऑफ एनर्जी है सूरज देवता की और तारों की भी, लेकिन तारे बहुत ज्यादा हैं। Such conditions can not be easily met in a laboratory. Lab के अंदर ये भयानक कंडीशन पहुंच पाना बहुत ही मुश्किल काम है, टेढ़ी खीर है। ठीक है साहब, अब कोई भी बात छोड़ नहीं रहे इसलिए पकड़ लिया। Fusion is a source of energy in sun and stars. सूरज में और स्टार्स में ये एनर्जी का सोर्स क्या है? न्यूक्लियर फ्यूजन। तो याद रखिएगा न्यूक्लियर फ्यूजन ही वो पहलू है जिससे एनर्जी हमको सूरज देवता से मिलती है। अब इसमें दो तरह की साइकिल्स होती हैं, दो तरह के प्रोसेस होते हैं जिससे एनर्जी मिलती है। एक है प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल, एक है कार्बन नाइट्रोजन साइकिल। इसे बोलते हैं कार्बन नाइट्रोजन साइकिल। तो इसको आप हो सके तो याद कर लीजिएगा, लिख के प्रैक्टिस कर लीजिए। कभी-कभी पूछ लेते हैं जब क्वेश्चन पेपर हॉट बन रहा होता है, इसमें समझाने को ज्यादा कुछ नहीं है, आप ऐसा पकड़ के इसको याद कर लीजिएगा। ये कार्बन नाइट्रोजन साइकिल और प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल, इसका जो इंपॉर्टेंस है हमारे लिए उसकी चर्चा हम कर देंगे अभी, ठीक है। तो याद कर लेना बेटा इसको। ये देखिए ये फाइनल रिएक्शन ये बन रही है और इसकी फाइनल रिएक्शन नेट रिजल्ट ये बन रहा है, बीच के इंटरमीडिएट रिजल्ट्स हैं। ठीक है साहब, जो मुद्दे की बात समझनी होगी। Temperature of interior of the sun is two into ten की पावर सिक्स केल्विन। सन का टेम्परेचर बहुत ज्यादा है। Both proton proton and carbon nitrogen cycle, दोनों साइकिल दिखाई ना, participate almost equally in the generation of the energy in the sun. सूरज में ये दोनों ही जो साइकिल हैं वो ऑलमोस्ट बराबर कंट्रीब्यूट करती है एनर्जी देने के लिए। अब तारों में, स्टार्स में, हॉटर देन द सन, जो तारे सूरज से भी ज्यादा गर्म हैं, तारे सूरज से भी ज्यादा गर्म हैं, दूर हैं इसलिए पता नहीं चल रहा, और सूरज से ठंडे भी हैं, ठीक है, दोनों हैं। तो stars hotter than the sun get their energy from the carbon nitrogen cycle. जो तारे सूरज से ज्यादा गर्म हैं उनमें कार्बन नाइट्रोजन साइकिल चालू हो जाती है। वाइल दोज कूलर, जो कि ठंडे हैं सूरज से, उनके अंदर proton proton cycle normally start हो जाती है। जो गर्म है उसमें कार्बन नाइट्रोजन, और जो सूरज से ठंडे हैं उसमें प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल की अधिकता रहती है, क्योंकि जो प्रोटॉन प्रोटॉन साइकिल है वो लोअर टेम्परेचर पर हो सकता है, हो जाता है, कार्बन नाइट्रोजन से कम टेम्परेचर पे हो जाता है। ये कम और, और हाई टेम्परेचर जो बोल रहे हैं वो बहुत ज्यादा टेम्परेचर है, उतने की कंपैरिजन में बोल रहे हैं, धरती के हिसाब वाला टेम्परेचर मत जोड़ना घटाना। तो ये कहानी आपको और समझ में आती है सूरज और तारों वाली। अब देखिए कंट्रोल थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शन, अब हमारी जो न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन है यहां कंट्रोल करने की थोड़ी मुसीबत है, लेकिन करना चाहते हैं हम। If the energy released in thermonuclear reaction is controlled in such a manner that a limited amount of energy is produced continuously. भाई एनर्जी जो बने वो अनकंट्रोल्ड ना हो, हम अपने हिसाब से उसको घटा बढ़ा सकें।
एक एग्जाम्पल याद आ रहा है, जैसे कि आपने आपके घरों में, हम लोग के घर में क्या रहता है, पानी टंकी ऊपर लगाए रहते छत पे, नल नल नीचे होता टैप, तो टोटी से या नल से आप खोलते हैं तो पानी निकलता है साहब। तो ये कंट्रोल्ड है ना कि आपको कितना पानी चाहिए, धीरे टोटी, तेज टोटी, या फुल तेज भी कितना पानी। अगर टोटी खराब हो जाए तो भड़बड़ भड़बड़ पानी निकलने लगेगा, तो वो अनकंट्रोल्ड हो जाएगा, वो आपको पसंद नहीं आएगा और आप इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। कैसे दिन भर पानी बहेगा, खत्म हो जाएगा टंकी का पानी। और वो तो जरा सी बात है समझने के लिए, तो हमको कंट्रोल चाहिए होता है, इसलिए टैप लगा दिया, जब मन चाहे खोलेंगे, जब मन चाहे धीरा करेंगे, जब मन चाहे तेज करेंगे, तभी हम इस्तेमाल कर पाते हैं अपनी इच्छा अनुसार, अपनी जरूरत के अनुसार। तो यही चीज यहां चाहिए हमको, कंट्रोल्ड एनर्जी, कि जो एनर्जी डेवलप हो रही है, प्रोड्यूस हो रही है, वो अपने हिसाब से हम सेट कर सकें, अभी ज्यादा चाहिए, अभी कम चाहिए, वगैरह वगैरह। और अपनी मर्जी से चालू हो गई तो हम संभाल ना पाएंगे। तो कंट्रोल्ड रिएक्शन हमको चाहिए होती है। It can be used for many useful purposes, particularly for generation of electrical power. लेकिन जो न्यूक्लियर फ्यूजन है उसको कंट्रोल करने का तरीका धरती पर रहने वाले साइंटिस्ट ढूंढ नहीं पाए हैं, इसलिए न्यूक्लियर फ्यूजन का, जो कि एक शानदार चीज है, हम लोग इस्तेमाल अभी नहीं कर पाते हैं। एनीवे, आगे देखिए, ये डिफरेंस न्यूक्लियर फ्यूजन और फ्यूजन में। फ्यूजन का मतलब एक चीज दो चीजों में टूटना, एक चीज दो चीजों में टूटना, समझाने के लिए। फ्यूजन का मतलब दो चीजों का मिलके एक चीज बनना, ऐसे जैसे दिमाग में रहे आपके, ऐसे बना रहे फोटो, समझ गए? ये दो, एक चीज दो चीज में टूट गई, दो चीज मिलके एक चीज बन गई, फ्यूजन, फ्यूज। अब क्या क्या डिफरेंस होता है? तो फ्यूजन में क्या है, here is a heavy nucleus when excited gets split up into two smaller nucleus nearly comparable masses. एक से न्यूक्लियस दो में टूट जाएगा कंपेरेबल मासेस के अनुसार। दूसरा, here to lighter nucleus, दो हल्के न्यूक्लियस बहुत ही हाई टेम्परेचर और प्रेशर पर कंबाइन होकर हैवी न्यूक्लियस बना देंगे, फ्यूजन हो गया। It is a quick process, ये प्रोसेस बहुत ही खटाक से हो जाता, बम गिराते हैं, बम से काम खत्म। It occurs in several steps, इसमें बहुत स्टेप होते हैं, एक से दो बना, दूसरे से तीसरा बना, तीसरे चौथे बना, ठीक है। Neutrons are the link particles, इसके अंदर क्या है, न्यूट्रॉन हमारे लिंक पार्टिकल्स होते हैं। इसके अंदर हमारे प्रोटॉन हमारे link particles, proton proton cycle पड़ी थी तो प्रोटॉन हमारे लिंक पार्टिकल्स होते हैं। It produces very harmful radioactive material waste, क्योंकि जो हम रॉ मटेरियल यूज करते हैं यूरेनियम वगैरह, वो है तो रेडियो एक्टिव, बड़े हार्मफुल रेडिएशंस हैं, तो ये दिक्कत है इसके अंदर। जबकि न्यूक्लियर फ्यूजन में ये हार्मलेस है, हाइड्रोजन वगैरह इस्तेमाल हो रहा है, कोई दिक्कत ही नहीं है, हार्मलेस है। स्टॉक फिजनेबल फ्यूजन का लिमिटेड है, यूरेनियम लिमिटेड क्वांटिटी में अवेलेबल है, जबकि यहाँ हाइड्रोजन वगैरह बहुत ज्यादा अवेलेबल है, जितना यूज करना चाहिए यूज कीजिए। तो the fuel record for fusion is available in plenty, मतलब एक तो पॉल्यूशन नहीं, हार्मलेस नहीं है, दूसरा रॉ मटेरियल भी खूब मौजूद है, बस समस्या और खूब सारी एनर्जी है, इसका बाप है ये <laughs> फिशन मतलब एनर्जी देने के मामले में। लेकिन सवाल यह है कि हम इसको संभाल नहीं पा रहे, फ्यूजन को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, इसलिए हमारी समस्या बनी है। रिसर्चर या साइंटिस्ट इस पे काम कर रहे हैं, जैसे ही वो उसका जोड़ का तोड़ निकाल लेंगे, काफी कुछ चीजें पावर सप्लाईज में।